So what's going on guys RG here, मैं आ गया हूँ आप लोगों के लिए लेकर एक नई वीडियो जिसके मतलब मेरको बहुत जादा रिक्वेस्ट करी गई है के प्रभुपधा महंटी पे एक वीडियो जुरूर बना है प्रभुपधा महंटी के बारे में पहले जिन लोगों को नहीं पता है मैं उ कड़े लोग हैं गरीब आदमी को करी देते हैं तोड़ा बहुत गरीब नहीं तो चलो चोटे आदमियों कुछ ना कुछ करी देते तो मिलती निया प्रॉपर वीडियो मुझे छोटे चोटे बिट्स एंड पीसिस मिले पर फिर मेरको पदा चला के उन्होंने गाया था मोरा जिया तो एक काम करते हैं हमने उनका कवर रून के निकाला है जो उन्होंने अपने चानल पर डाला था मोरा जिया का तो मैं एक काम करता हूं मैं उस पर रियाक्ट करने की सोची मैंने का लेट सी कैसे सिंगर है प्रभु पता मोहंटी बिगल मैंने उनके बारे में सिरफ सु सुनेंगे and then we'll see to it अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी सजेस्टिट वीडियो पे भी रियाक्ट करूं तो प्लीज सजेस्टिंस देना बंद मत करो सारे सोचिल मीडिया लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं सभी चैनल के नाम डिस्क्रिप्शन में दिया हुए and we are gonna have it right now let's see what he has got for us Prabhupada Mohanty ji and uh mazha ane wala guys let's hear oh it's a do it क्या वादा यार जो घुझा जो रहने बाली हमरी ये गुझरिया नाम जो रहने बाली हमरी ये गुझरिया क्या प्राद है क्या बात है यार क्या बात है अंधरों ने कुछ ना कहा दे वाँ देनों ने कह दिया क्या इक्सप्रेशन है यार बंदी की आवाज में इस आवाज को जज करने का चलो निया ककड के जो भी है चलो छोड़ दो हिमेश इतने सालों से म्यूजिक में हैं वो तो जल्ब हुनी क्या होगा के मेरी इसके आजपास भी आवाज नहीं फटकती मैं तो नाक से गाता हूं तो वो अपना नकली शारुख खान वाला रूप मू हिरान इस बात पर हूं कि विशाल दादलानी के होते होते ये गलतिया कैसे हुई है इस बार इंडियन आइडल में विशाल दादलानी जहां तक मुझे लगता है गलत चीज के अगेंस टाइम देने वाले लोगों में से हैं और अगर किसी को फेर चांस मिलना हो तो विशाल स सब्सक्राइब है भीक और रही बात हिमेश्य लोग बोलेंगे कि हमेश्य ने बहुत से लोगों को निया मोका दिया रानु मंडल तक को दे दिया पर वो लायक उसी के है इन्हों ने विनीत को मोका दिया था आज की जैड में विनीत भी उसी जगह पर वापिस खड़ा है और नेपोडिजम के चलते हैं विनीद को भी उपने वहाँ पे लिलिया अब वो पता नहीं पैसे के लाके किया गया है या कैसे किया गया है यह तो यही जानते हैं लेकिन इस कैलिबर के सिंगर को सुनने की अकात इन लोगों की नहीं है sorry for that एक आदा मच्छर आ जाता है जैसे यह इस टाइम जजजज मच्छर बनके बैठे हैं तो गाईज एक ही चीज में बोलूँगा आपसे बड़े प्यार से कि यार आपको क्या लगता है कि इंडियन आइडल में ऐसे सिंगर्स की कदर होगी आप मेरे को यह बताओ फिर अगर इस इस आपसे चलना है तेरा तो लोग आ गए टॉप 14 होते हैं 14 सीजन में सारे इंडियन आइडल के विनर्स को भी बुला लो दुबारा 14 कंटेस्टर तो हो जाएंगे हैं एक निया ले लेंगे हैं अगली बार उटा कर देंगे तो मतलब यार मेरे को एक बात बताओ जिस बंदे को अल्रेडी आपने उसका ड्यू दे दिया डू यू तिंक जिस बंदे को बॉलिवूड सौंद मिल चुके हैं तो एक भी क्यों ही चूज किया अवाज में यह एक्सपरेशन किसी के आवाज में नहीं होगा वहाँ पर लेट सेरेट अगें क्या अवाज तो ने थे भर भर में सोरी की आड़ेशिया बूरा क्या आवाज तो अगर आप देखो अनन्या स्रीतम नंदा जी है इस वीडियो में और आवाज भी फीमेल गवर उनका है तो भईया बहुत प्यारी आवाज है बहुत प्यारी आवाज है इनका भी मेरेको फ्यूचर बहुत ब्राइट लगता है क्या आवाज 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 है यार प्लेबैक के लिए रेडी वो ऐसा है इस बंदे की और यह बंदा स्टेज भी फाड़ देता क्योंकि वो इतना सो चो बिट मैंने देखा है ना इंडियन आइडल का बहुत खतर्णाग है परो बहुत खतर्णाग नेक्स्ट लेवल क्या बात है कानों में खुलती है अवाज यार कानों में खुलती है यह अवाज अच सीरिसली मन करता है कि ऐसे सिंगर को सोना जाए और इन लोगों ने यह हरकत करिये क्या ही बोल देगा आदमे इनको यार क्या ही बोल देगा लेट चेरिट आगे क्या दे सौंग क्रेडिट्स आ रहे प्रभुपता महंटी जी ने गाया अनन्या स्रीतम ने गाया है मेकजन मास्टर किया है लाइम लाइट ओडिशा लोगों को जाँ जाओ जाके फटाफट इनका चैनल को बैं सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो वीडियो को जाके शेर कर दो, इनका चैनल ग्रोग करना चीए, इन इंडियन इडल जैसे टालेंट को, इंडियन इडल जैसे शोज की जरूरत नहीं है, बैं चुद बाइकॉट करो इंडियन इडल को, मैं मूँ पे बोलता हूँ, सब्सक्राइब कर दो, इतना जादा यार मतलब अलग, इतनी एक्सपेक्टेशन होती थी हमें, जब पहला इंडियन इडल आया था, इस वेरी फेर, शेकिंड में भी यही लगा, थर्ड में भी यही लगा, पर अब तो यार गंदगी, जब से यह नहा ककड़ आई है, इनों अपने भाई के साथ बैठके, जो तीन साल में पहले सोशल मीडिया पर हगा है, गागा के, गागा के, एक ही गाना, एक ही वर्ड, बतलब एक वर्ड पकड़ लेते, उस पर गाना बना दोते हैं, अगर हिमेश की बात कर लो, वो नाक से गागा के, जो दस साल से हगा है बंद काम करें, हमें इनके साथ गाना दिखना चाहिए, या फिर, भाईया आप कैटेगरी इसी में पकड़ रहे हो, and I don't expect that from Vishal Nadlani, personally भी बोलता हूं, और वैसे भी बोलता हूं, because बहुत जादा उमीदे हैं, Vishal सर से हमें, ये मैं एक्सपेक्ट नहीं करता, honestly बोल रहा हूं, because मेर को वो बंदा बहुत फेर लगता है अपनी बातों में, and I want के ऐसे टालेंड को मिस आउट ना करें, ऐसे टालेंड का लोगों तक पहुचना बहुत जारा जरूरी है, अगर इंडियन आइडल जैसे चूतिया शोज नहीं लेते, ऐसे टालेंड को, तो प्लीज, इनका ही प्ल आटिस के साथ हम उसके बारे में बात हमेशा करेंगे, यहां गर्मी में बैठके वीडियो बनानी पड़ती है, इतने एक्यूपमेंट्स नहीं है मेरे पास, कि मैं यहां पे क्या कहते है, नौइ सेंसर वाला माहिक लगा जखूँ, गर्मी में बैठना पड़ता है, पंखा बंद करके, इसी बंद करके, कई बार आपको पीछे कटरवटर की आवाज सुनाई देगी, यह दो को मच्छर भूमरा, ठीक है, दीरी दीरी यह चीज़े सौट होंगी, पर उसके लिए मुझे आपकी सपोर्ट लगेगी, इस तरीके से प्लीज सपोर्ट बनाए रखो, हम आपके लिए कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ लेकर आते रहेंगे, which is even entertaining and which is even good, अगर आपको लगता है कि मैंने एक भी बात आपके दिल को छूने वाली कही है, as an artist मैं एक बात कहूंगा, यह injustice जो किया गया है Indian Idol में, it's totally unfair and it should be taken with proper bout by Indian people, actually, हम लोगों को एक बाउट की तरह बॉक्सिंग मैच की तरह, Indian Idol को नॉक आउट करना है, Indian Idol के विनर से जादा follower, subscribers, प्रभु पदा मौंटी और प्रभु पदा मौंटी जी और तो अरीतो रभा के पेजपन, यार इतना सब कुछ होता है, तो कई बार mind clock हो जाता है, कि गर में बाटा हो, अगर तुम लोगों को प्रभु पदा मौंटी जी के और कौन से गाने हैं, जिन पर हम रियाक्ट कर सकते हैं, और like, share, subscribe दबाना तो तुम नहीं भूलते हो, मत बूलना, तबाह देना यार, please, because मेरे को भी उतनी ही support चाहिए, सच्छी बोल रहा हूँ, finances are very low, I need your support, if you guys can, then please subscribe the channel, and bell icon जरूर दबाना Thank you so much, मैं आपके लिए रोज लेके आता हूँ, ऐसी वीडियो और हाँ, बहुत जल्द मैं आप लोगों के लिए कल एक surprise लेके आ रहा हूँ, तो we'll see you tomorrow, with another video, and many more stuff, so stay tuned, keep watching